हरे कृष्णा। Bhagavad Gita की ऑडियो नंबर 7 में आप सबका स्वागत है। His holiness Gopal Krishna Goswami Maharaj की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, श्री राधा गोविंद देव जी की जय। इस ऑडियो में हम डिस्कस करेंगे 17वें अध्याय का 17वां श्लोक 17.17, जो हमें सात्विक तपस्या के बारे में बता रहा है। पहले मैं इसका श्लोक पढ़ूंगा। श्रद्धा पर्यातप्तम तपैतत्त्रिविधं नरै अफल आकांक्षिभिः युक्तये सात्विकं परिचक्षते। इसका सरल भाषा में अर्थ दिया है श्रील प्रभुपाद जी ने। श्रील प्रभुपाद की जय। भौतिक लाभ की इच्छा न करने वाले तथा केवल परमेश्वर में प्रवृत्त मनुष्यों द्वारा दिव्य श्रद्धा से संपन्न यह तीन प्रकार की तपस्या सात्विक तपस्या कहलाती है। एक तरह से ये जो श्लोक है ये समरी श्लोक हो गया। हम पहले तीन श्लोक पढ़ चुके हैं। 17वें अध्याय का 14वां श्लोक जो है वो शारीरिक तपस्या की बात करता है, 15वां श्लोक जो है वो वाणी की तपस्या की बात करता है और 16वां श्लोक जो है वो मन की तपस्या की बात करता है। 17वें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण बता रहे हैं कि जो तपस्या है वो सात्विक तपस्या तब मानी जाएगी जब उसमें ये तीन बातें हों। सबसे पहली बात यह है कि भौतिक लाभ की इच्छा नहीं होनी चाहिए। हम चाहे शरीर की तपस्या करें, वाणी की तपस्या करें या मन की तपस्या करें, इन तीनों ही सिचुएशंस में किसी भी तरह से कोई भौतिक लाभ की इच्छा नहीं होनी चाहिए। यानी हमारे मन में ये नहीं होना चाहिए कि जो काम हम कर रहे हैं इसके बदले में हमें ये बेनिफिट हो जाए, हमें कोई प्रमोशन मिल जाए, हमारा बिजनेस ज्यादा चल जाए, हम कोई पैसे ज्यादा कमा लें, या क्या हमारे मन में कोई ऐसी बात ना आए कि हम इस श्रद्धा से, मतलब जो तपस्या हम कर रहे हैं उसके बदले में हमें ये बेनिफिट मिल जाए। जिसको हमेशा भक्ति तो आपको मालूम ही है, मैं कोई नई चीज आपको नहीं बता रहा हूं, ये एक तरह से बस रिवीजन ही है कि हम तपस्या करें, यज्ञ करें, दान करें, कुछ भी करें तो उसमें निष्काम तो होना ही चाहिए। बदले में अगर हम कोई प्रॉफिट चाह रहे हैं तो वो सात्विक नहीं होगा, फिर वो रजोगुणी हो जाता है। और भक्ति के धरातल पर अगर हमें पहुंचना है तो Bhagavad Gita से हमें सीख कर हर चीज जहां तक हो सके अपने विचार में, व्यवहार में, बोलने चालने में, उठने बैठने में, खाने पीने में सात्विकता लानी होगी। तो सबसे पहली बात तो भगवान ने इस श्लोक में यही कह दी कि भौतिक लाभ की इच्छा नहीं करनी है और केवल परमेश्वर में प्रवृत्त मनुष्यों की बात कर रहे हैं। यानी कि जो कुछ भी है फोकस, केंद्र बिंदु हमारे भगवान श्री कृष्ण होने चाहिए, केवल परमेश्वर में प्रवृत्त मनुष्य।
यानी कि जो भगवान जो कुछ करता है, 9वें अध्याय के 27वें श्लोक में भी भगवान ने कहा था ना, यज्ञ दान तपस्या जो कुछ करते हो मेरे को अर्पित करो। तो यहां पर भी वही बात है कि केवल परमेश्वर में प्रवृत्त जो है वो मनुष्य होना चाहिए। उसके दिमाग में यही होना चाहिए कि भक्ति का जो उद्देश्य है वो भगवान को प्रसन्न करना है, और भगवान को प्रसन्न करने के लिए हमें अपने माता पिता को प्रसन्न रखना है, जीवों को प्रसन्न रखना है, जीवों में सभी आ गए, भक्तों को प्रसन्न रखना है, अपने गुरुदेव को प्रसन्न रखना है। तो ये परमेश्वर में प्रवृत्त मनुष्य के लक्षण है। और फिर तीसरी बात आती है दिव्य श्रद्धा। ये भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं 17वें अध्याय में ही 28वें श्लोक का एक बार हल्का वर्णन मैं पहले कर चुका हूं कि भगवान ने कहा है कि जो भी आप यज्ञ दान तपस्या कर रहे हो वो दिव्य श्रद्धा के साथ करो। श्रद्धा ही नहीं है, फेथ ही नहीं है। अगर आपको डाउट है जो काम आप कर रहे हो वो सही है नहीं है, if you have doubts, तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो आपको दिव्य श्रद्धा होनी चाहिए कि जो तपस्या मैं कर रहा हूं वो भगवान की आज्ञा के अनुसार है, गुरु की आज्ञा के अनुसार है, शास्त्रों के अनुसार है, साधु के अनुसार है, और इस दिव्य श्रद्धा के साथ तपस्या करें तो वो तपस्या सात्विक तपस्या कहलाएगी। मैंने इसके ऊपर कुछ लेक्चर सुने, उसमें एक पॉइंट मुझे अच्छा लगा था, आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि जो तप का आचरण है, यानी कि जो हम तपस्या कर रहे हैं, एक तो ये बहुत ही उत्साह और आदर पूर्वक करनी चाहिए। ये नहीं कि तपस्या कर रहे हैं तो दुखी मन से कर रहे हैं, फिर वही वाली बात है, फिर उसमें से सात्विकता चली जाएगी। फिर हो सकता है कि वो मतलब अगर बहुत ही दुखी मन से और क्रोध के साथ कर रहे हैं तो वो रजोगुणी और तमोगुणी तपस्या की तरफ चली जाए। यानी कि जब हम तपस्या का आचरण कर रहे हैं तो जहां श्रद्धा चाहिए, परमेश्वर केंद्र बिंदु चाहिए, है ना, भौतिक लाभ की इच्छा नहीं चाहिए, वहीं वहीं साथ साथ ये भी हमारे अंदर क्वालिटी होनी चाहिए कि हम उत्साह के साथ, खुशी के साथ और आदर पूर्वक जो है वो अपनी तपस्या को करें। एक प्रभु जी के लेक्चर मैंने सुना, उसमें ये बात भी सामने आई कि तप करना ही मनुष्य का सर्वश्रेष्ठ कर्तव्य है। देखिए, कुछ भी अगर हमें अपने जीवन में हासिल करना है तो तप तो करना ही होगा, तपस्या के बिना कुछ भी हासिल नहीं होता। तो भक्ति के लिए भी तपस्या जरूरी है, भक्ति मार्ग पर प्रोग्रेस करने के लिए भी तपस्या जरूरी है। तो मानव उद्देश्य, मानव जीवन का जो उद्देश्य है मोक्ष प्राप्त करना, है ना, एक अच्छा इंसान बनना, एक अच्छा भक्त बनना, इसके लिए तपस्या बहुत जरूरी है और वो हमें उत्साह और आदर पूर्वक करनी चाहिए। अंत में, जैसा मैं हमेशा आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, फिर रिक्वेस्ट करूंगा, आप सब हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इस महामंत्र का जितना अधिक जप कर सकें जरूर करें, रोज करें, सुबह शाम करें, जितना कर सकते हैं उतना करें। हरे कृष्ण। आपकी सेवा में NarhariPrahlad das.